अब यार गाइस Ashes Cricket 2009 तो आप सबने खेला ही होगा, पर शायद ही भाई किसी ने Ashes Cricket 2013 खेला होगा। अब यार ये भाई एक अंडररेटेड गेम है, जिसे फालतू में भाई इतना ज्यादा हेट दिया जाता है, या फिर ये सही में ही एक बाहियात गेम है जो यार हेट डिजर्व भी कर दिया है, जानेंगे आज के वीडियो पर। और ये गाइस हमारा low end PC cricket game series का एपिसोड टू है, यानी कि इसका मतलब ये है कि आपको जल्दी से टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना चाहिए। इस वीडियो का फिर अपडेट कॉपी वहां पर भी देखने को आपको मिल जाएगा, तो जरूर से आप जाकर के एक बार ट्राई कर सकते हो। खैर अब देखो क्रिकेट गेम्स तो काफी सारे बने भाई, पर इसको लेकर के इतना चर्चा क्यों है फिर, तो इसका रीजन मैं आपको बताता हूं। तो इसका सबसे बड़ा रीजन है गाइस बग्स। वैसे अगर आप पूरा स्टोरी जानना ही चाहते हो तो प्लीज जाकर के इस वाले वीडियो को देख लेना, बस चार मिनट का वीडियो है और सब कुछ वहां पर एक्सप्लेन करा हुआ है, पर एकदम शॉर्ट में दोबारा से बता देता हूँ सिर्फ के सिर्फ तुम्हारे लिए। तो बेसिकली भाई गेम का जो अनाउंसमेंट है ना वो यार बहुत ही ज्यादा जल्दी से हो गया था, और जिस कंपनी ने Ashes Cricket 2009 को बनाया था ना तो उसको हटा दिया गया और नए कंपनी ट्रिकस्टार गेम्स को ला दिया गया। और despite being a good company उन्होंने स्टिल इस प्रोजेक्ट को डेडलाइन के अंदर फिनिश कर नहीं पाए। डेवलपमेंट के दौरान बहुत सारे दिक्कतें हैं, एनिमेशन के दौरान बहुत दिक्कत है, एनिमेशन हो नहीं पा रहे थे सही से। लेकिन भाई आज अनाउंसमेंट हो चुका था और बहुत बार डिले होने के कारण जो हाइप है वो भी धीरे धीरे घटते जा रहा था। तो इसी सारे रीजन के वजह से भाई इसको एक अनफिनिश्ड कंडीशन में भी रिलीज कर दिया गया, ये सोच के कि भाई बाद में धीरे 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 अपडेट पैचेस लाते रहेंगे और इसको भी भाई सही कर लेंगे। पर भाई तब तक बहुत ही ज्यादा देर हो चुका था। फैंस और क्रिटिक्स दोनों को ही ये गेम बहुत ही ज्यादा बुरा लगा, इतना बुरा कि ट्रिकस्टार वालों को भाई सभी प्लेयर्स को रिफंड देना पड़ा। अब क्या इतना ही बुरा गेम था या सही में, तो ये जानने के लिए मैंने इंस्टॉल करा इस गेम को, जिसका साइज था ऑलमोस्ट तीन जीबी के पास आस। तो इंस्टॉल तो आराम से हो गया, फिर उसके बाद गेम ओपन हुआ और इसका जो मेन्यू है ना वो काफी ज्यादा बोरिंग था भाई। इसके अंदर ना कुछ भी कंटेंट नहीं था। अगर आप क्रिकेट 19 या फिर डीबीसी 14 तरीके के गेम देखोगे ना तो उन सब के अंदर आपको भाई बहुत सारे कंटेंट्स वहां पर देखने को मिल जाते हैं। वहीं इसके अंदर जो मेन्यू था वो काफी ज्यादा सिंपल था। खैर फिर जब मैंने गेम स्टार्ट करने को गया तो मैंने देखा कि इंडिया का जो रेटिंग इसमें है ना वो बहुत ही ज्यादा कम था भाई। भाई 2013 में गेम आया है और 2011 में इंडिया वर्ल्ड कप जीत चुकी थी भाई, तो इतना रेटिंग कम करने का क्या रीजन है मेरे को नहीं पता। इवन भाई श्रीलंका को भी इंडिया से ज्यादा रेटिंग दिया गया था भाई, हेटेड तो मिलना डिजर्व था भाई। खैर अब आगे स्टार्ट हुआ गेम प्ले और भाई देखो ग्राफिक्स की बात करें तो इतना भी बुरा नहीं है, 2013 के हिसाब से तो ग्राफिक्स ठीक ठाक ही है, पर हाँ उसी समय रिलीज हुए डीबीसी 14 से अगर आप इसका कंपेयर करोगे तो भाई घंटा बराबरी कुछ नहीं है यहाँ पर। ऑब्वियसली डीबीसी 14 इससे हजार गुना ज्यादा अच्छा है भाई। बाकी खैर वो सब तो ठीक है, पर मुझे कोई ये बताओ कि ये ये किस देश के प्लेयरों का नाम ले लिया गया है भाई। मतलब कि भाई विवेकानंद जी को क्रिकेटर बना दिया, सूर्य देवारा, टीना, तनु, स्मिता, पुरुजित, भाई मतलब कि क्या ही है, मेल फीमेल टीम का कंबाइन स्क्वाड लग रहा है ये तो ज्यादा। खैर अब जिस तरीके से कुछ भी कंट्रोल करके टॉस पे आया तो टॉस भी मैं हार गया और बाकी बारी आ गई बॉलिंग करने का। अब देखो मैं आपको ball by ball game play नहीं दिखाऊंगा, मैं बस आपको रिव्यू दूंगा, ठीक है। अगर मैं अपना बताऊं तो बॉलिंग मुझे ठीक ठाक लगा, कंट्रोल से सही थे, मतलब कि एनिमेशन भी सही थे भाई। और जो चीज़ मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा that was भाई कि जो प्लेयर्स थे वो काफ़ी ज़्यादा ना स्लो मूव हो रहे थे, मतलब कि भाई बॉलर आ रहा है बॉल डालने के लिए धीरे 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 करके आ रहा है, इतना स्लो कि भाई आपको लगेगा कि गेम जो है ना वो जीरो पॉइंट सेवन फाइव पे चली है। तो ये चीज़ थोड़ा बुरा था, बाकी चीज़ें वाज गुड। अब बैटिंग पे बारी आया दोस्तों तो बैटिंग भी सही था भाई, मतलब कि पहला तो ये कि इसके अंदर का जो बैटिंग है वो बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है, अच्छे से टाइमिंग करना बहुत ही ज़्यादा आसान नहीं है, बहुत ही मुश्किल है इन शॉर्ट। बाकी इसके अंदर एक्शन रिप्लाई भी नहीं है, मतलब कि आप आउट हो गए तो कैसे आउट हुए वो दोबारा से नहीं दिखाया जाता, तो ये चीज़ थोड़ा सा बुरा था। बाकी ये सबको छोड़ करके ना मुझे जो सबसे बढ़िया चीज़ इसके अंदर लगा वो है कि इसके अंदर का कैमरा एंगल। अगर मैं यार गलत नहीं हूँ तो इसके अंदर भाई वही सेम कैमरा एंगल यूज करा गया है जो Ashes Cricket 2009 में यूज हुआ था। और यार मैंने तब भी बोला था, आज भी बोला हूँ कि Ashes Cricket 2009 के अंदर ना till date best camera angle use हुआ है। अगर आप इवन क्रिकेट 2024 भी जाकर के खेल लो विद अल्ट्रा हाई ग्राफिक्स, पर यार वो कैमरा एंगल वाली फील ना आपको कहीं पर भी देखने को मिलेगा नहीं। तो इसके अंदर भी सेम ही कैमरा एंगल यूज हुआ है, तो गुड जॉब। ओवरऑल देखा जाए तो इतना भी बुरा गेम नहीं है, इनफैक्ट बहुत ही ज्यादा बुरा गेम नहीं है, पर हाँ भाई इतना अच्छा भी नहीं है, मतलब कि 15-20 मिनट खेल लिया, टाइम पास कर लिया तो ठीक है। अभी तो मैंने आपको बुरी बात ना बताया नहीं है, अगर आप थोड़ा ज्यादा मतलब कि अगर आप थोड़ा ज्यादा क्रिकेटिंग एक्सपीरियंस के लिए खेलोगे ना इस तरीके के गेम को तो भाई वो आपको हर चीज देखने को नहीं मिलेगा। और जो मैंने रिव्यू दिया वो बस फास्ट कुछ मिनट के थे, ठीक है। जब बहुत टाइम मैंने खेला तो भाई धीरे धीरे बग्स प्रकट होने शुरू भी हो जाते हैं। मतलब कि यार बग्स की बात करूँ तो ऐसा होगा कि कभी आप गेम खेल रहे हो और गेम स्कोर पर पर अटक जाती है, आपका गेम चाहे जितना भी थ्रिलर मोड पर हो कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। कभी कभार बॉलर बॉल फेंकता नहीं, कभी भाई फील्डर चौका रोकता नहीं, छक्का रोकता नहीं, भाई छक्का कैसे रोकेगा, खैर जो भी है मतलब कि रोकता नहीं, फील्डर सही से अपना काम नहीं करता है, कभी कभार विकेट कीपर जो है वो कीपिंग नहीं करता। तो ये सब चीजें भाई आपको कभी ना कभी भाई बहुत ही ज्यादा फ्रस्ट्रेट करके रख सकता है। तो भाई अगर आप इतने मतलब कि फ्रस्ट्रेटेड नहीं झेल सकते हो तो भाई दूर ही रहो इस गेम से। और अगर ट्राई करना ही चाहते हो तो जाओ टेलीग्राम में करो ट्राई, हिम्मत है तो कर लेना, उससे पहले ज्वाइन भी कर लेना टेलीग्राम को। बाकी रेटिंग की बात करें तो मैं इस गेम को दूंगा 2.9 आउट ऑफ 10। मिलते हैं भाई अगले वाले वीडियो के अंदर। अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करो, चैनल पर पहली बार तो सब्सक्राइब करो। तो बाकी मिलते हैं अगले वाले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए आप सब अपना ख्याल रखिए। अगले वाले वीडियो पर मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय।